Hello students, स्वागत है आपका Pie Classes में। आज का हमारा टॉपिक Class 11 के लिए chapter 10 कंटिन्यू है। अभी हमारा तीसरा वीडियो आज मैं बना रहा हूँ Book 1 का। तो क्या है इसका पहला टॉपिक आज का? वायुमंडल का सामान्य परिसंचरण। इसका अर्थ है वायुमंडल में जो वायु चलती है नॉर्मली किस तरह से वो चलती है, क्या उसके रीजन्स हैं, वो हम यहाँ पढ़ने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि वायुमंडल में पवनों, वायुमंडलीय पवनों के प्रवाह के प्रारूप, ठीक है, वायुमंडल में जो पवने का प्रवाह का मतलब जो पवनें बहती हैं, जो चलती हैं, उसके प्रारूप को वायुमंडल सामान्य परिसंचरण कहते हैं। यह निम्न बातों पर निर्भर करता है। ये जो परिसंचरण है, हवा का जो चलना है, निम्न बातों पर निर्भर करता है। नंबर एक, वायुमंडलीय ताप में अक्षांशीय भिन्नता। जो सूर्य का जो ताप है अलग अलग अक्षांशों पर अलग अलग प्राप्त होता है, सब पे एक जैसी सूर्य के ताप की मात्रा हमें प्राप्त नहीं होती, उस पर निर्भर करता है। वायुदाब पट्टियाँ, जो प्रेशर बेल्ट्स हैं, उनकी उपस्थिति, ठीक है, जो प्रेशर सात प्रेशर बेल्ट है हमारे पास, तो जो प्रेशर बेल्ट्स हैं उनकी उपस्थिति। वायुदाब पट्टियों का सौर विकिरणों के साथ विस्थापन, ये जो वायुदाब की पट्टियां हैं ये सूर्य की किरणों के साथ अपनी जगह से इधर उधर होती रहती हैं, उसके कारण। महाद्वीपों व महाद्वीप के वितरण के कारण, जो हमारी पृथ्वी पर महाद्वीप और महाद्वीपों का वितरण है, जो जो उनकी स्थिति है उसके कारण, और पृथ्वी का घूर्णन, पृथ्वी जो अपनी अक्ष पर घूम रही है, जैसे लट्टू घूमता है ना कील के ऊपर, ऐसे ही पृथ्वी भी अपने अक्ष पर घूम रही है, ये आप जानते हो, घूर्णन करती है, और इसके भी कारण ये परिसंचरण होता है। आइए आगे बढ़ते हैं। क्या कहता है? विषुवत वृत्त, विषुवत वृत्त कह लो या भूमध्य रेखा कह लो, पर उच्च ताप, वहाँ उच्च ताप हो, जहाँ उच्च ताप होगा वहाँ निम्न वायु दाब तो अपने आप ही होगा ही होगा, ये तो सीधी सी बात है। वहाँ पर उच्च ताप होता है, क्यों? वहाँ साल भर सूर्य की किरणें बिल्कुल सीधी पड़ती हैं, जिसकी वजह से वहाँ सूर्य से ज़्यादा ऊष्मा प्राप्त होती है और वहाँ की जो ज़मीन है, वहाँ की जो वायु है वो ज़्यादा गर्म होती है पृथ्वी के और किसी हिस्से के अपेक्षा। तो वहाँ निम्न दाब, उच्च दाब, उच्च तापमान होता है और निम्न दाब वायु दाब भी तो एक दूसरे के साथ ही रहेंगे। जब टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो वायु दाब कम होगा ही होगा। होने के कारण अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, ये क्षेत्र का नाम है, इसको I T C Z कहते हैं। ये कहाँ होता है? ये भूमध्य रेखा के आसपास का ही होता है, 5 डिग्री उत्तर और 5 डिग्री गोलार्ध में। अभी दिखाऊंगा आपको चित्र में। क्षेत्र से वायु संवहन धाराओं के रूप में ऊपर उठती है। यहाँ से जो वायु है, यहाँ वायु जमीन के साथ नहीं चलती कभी भी इस क्षेत्र में। अ, थोड़ा सा मैं ये बना के दिखा देता हूँ आपको। मान लो ये हमारा पृथ्वी है, और ये हमारा भूमध्य रेखा है। तो भूमध्य रेखा के इधर पाँच डिग्री और पाँच डिग्री उत्तर और पाँच डिग्री दक्षिण में, ये जो एरिया आ गया, अब इसके दोनों तरफ ये ये पाँच पाँच डिग्री, ये ये जो एरिया है, यहाँ हमेशा सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं, तापमान यहाँ हमेशा हाई रहता है और हाई रहने की वजह से ज़मीन गर्म होती है। ज़मीन के संपर्क में जो भी वायु आती है वो गर्म हो जाती है, गर्म होकर हल्की हो जाती है और वो ऊपर उठने लगती है वायुमंडल की तरफ। वो ज़मीन के साथ साथ यहाँ पर वायु कभी नहीं चलती, पूरे साल भर यहाँ ज़मीन के साथ वायु नहीं चलती, यहाँ सिर्फ वर्टिकली ऊपर की तरफ उठती है। तो उष्ण कटिबंध से आने वाली पवनें, जो उष्ण कटिबंध यानी जो इसके पार जो जो इधर से पवनें आ रही हैं, इस साइड से जो पवनें आ रही हैं उष्ण कटिबंध से आ रही हैं, यानी तेईस डिग्री, तेईस पॉइंट पाँच डिग्री या तीस डिग्री के वहाँ से जो पवनें आ रही हैं, इस निम्न वायुदाब क्षेत्र में अभिसरण करती हैं। ठीक है, अभिसरण करती हैं यानी कि फैल जाती हैं, यहाँ पर आके वो फैल जाती हैं और फैल जाके ये जो अभिसरित वायु है संवहन कोष्ठों के साथ ऊपर उठती है। जो कोष्ठ बनते हैं, अभी कोष्ठ में बताऊंगा आपको चित्र में क्या होते हैं, जो कोष्ठ बनते हैं उनके साथ ही ये ऊपर उठ जाती है। लेकिन ऊपर उठने का इसका एक लिमिट है। तो देखो यहाँ हम चित्र में देखेंगे, ये हमारा चित्र है, थोड़ा सा इसको छोटा कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। ये देखो, ये बीच में ये ये है हमारा विषुवत वृत्त, ये या भूमध्य वृत्त भी हम इसको कहते हैं। ये निम्न अभिसरण वो निम्न वायुदाब होता है यहाँ पर, यानी कि यहाँ पर क्या होता है, लो प्रेशर होता है और उच्च तापमान होता है। तो यहाँ से क्या होती है, पवनें ऊपर की तरफ उठती हैं। ये देखो, ये जो एरो दिखा रखी है ये ऊपर की तरफ उठ रही हैं, ये साइड में नहीं जा रही हैं, ये ऊपर, यानी कि आप इसको देखो, ये आपकी आंखों की तरफ आ रही हैं। ये समझो, अगर आप ये जब मोबाइल में वीडियो देखोगे तो ये समझो, ये जो पवन मैंने साइड में इनकी डायरेक्शन बनाई है इधर और इधर, ये साइड में नहीं जा रही है, ये साइड में नहीं, ये ऊपर आ रही हैं वायुमंडल की तरफ। अब जब ये वायुमंडल की तरफ आती हैं तो क्षोभ मंडल में जो पहला मंडल है पृथ्वी का, वहाँ तक ये ज़्यादा ऊंची नहीं जा पाती, ये चौदह किलोमीटर तक ऊंची ही जाती हैं। क्यों? कारण उसका ये है कि क्षोभ मंडल में जब हम ऊपर जाते हैं तो तापमान हमारा गर्म कम हो जाता है। तो ये जो गर्म वायु, हल्की वायु जब ऊपर उठती है तो धीरे धीरे तापमान के साथ ये भी ठंडी होना शुरू हो जाती है और ठंडी होकर ये बाहरी हो जाती है। तो जब ये एक लेवल तक बाहरी हो जाती है कि अब ये ऊपर नहीं उठ पाएगी, तो फिर ये साइड में कुछ वायु इधर की तरफ चलनी शुरू कर देती है, कुछ इधर, ऐसे ही इस साइड से होता है। ये हो गया। तो जब ये चलती है इधर तो कहाँ तक जाती है, ये इस पॉइंट तक जाती है। और इस पॉइंट को अगर हम देखें तो तीस डिग्री उत्तरी गोलार्ध है, ऐसे इधर 30 डिग्री दक्षिणी गोलार्ध तक ये जाती है। और यहाँ पर आने के बाद ये वायु फिर नीचे उतर रही है, देखो ये नीचे उतर गई, यहाँ पर नीचे उतर गई। अब नीचे जब इस यानी इस ये जो ये जो पूरी लाइन हमारी है ये यहाँ पर नीचे उतर रही है, सेम यही काम यहाँ हो रहा है, यहाँ पर ये नीचे उतर रही है। अब नीचे उतरी तो कुछ वायु उधर चली गई, कुछ वायु इधर आ गई। ये जो वायु आ रही है ये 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 जो वायु आ रही है ये इस लाइन के पास आएगी, इस लाइन के संपर्क में आके, और यहाँ से तो फिर क्षैतिज चल, चल ही नहीं सकती, यहाँ से फिर ये दोबारा ऊपर उठेगी, तो फिर दोबारा ऊपर उठेगी, ऐसे उठी, फिर ये, तो ये यहाँ पर ये चक्र बन गया। इस चक्र को ही हम सेल या कोष्ठ कह रहे हैं, जिसको वो कोष्ठ की बात कह रहा है ना, तो इस संवहन धाराओं के ऊपर रूप में यहाँ पर ऐसे ही काम यहाँ हो रहा है, इधर आई, इधर गई, इधर गई, फिर इधर गई, तो ये यहाँ पर एक कोष्ठ यहाँ पर बन गया। तो इसी को कोष्ठ कहा गया है, और यही कोष्ठ ये पूरी हिस्से के ऊपर बनता रहता है, ये चक्र ऐसा चलता रहता है, इसी को कोष्ठ कहा गया है। जो ये संवहन कोष्ठ कह रहा है ना, इसी को कह रहा है। तो यह क्षोभमंडल के ऊपर चौदह किलोमीटर की ऊंचाई तक जाती है, फिर ये ध्रुवों की तरफ प्रवाहित हो जाती है। क्यों? एक उधर उत्तरी ध्रुव है और इधर दक्षिणी ध्रुव है, उधर की तरफ चलने लगती है और लगभग तीस डिग्री उत्तर तक जाती है और तीस डिग्री दक्षिण तक जाती है। फिर यह वायु ठंडी होकर इकट्ठी होती है और यह एकत्रित वायु, इसका अवतलन होता है, यानी ये नीचे की तरफ आना शुरू हो जाती है, इकट्ठी हो, इकट्ठा होना यानी अवतलन होना, ठीक है, और अभिसरण होना यानी फैलना वायु का। तो अवतलन होता है और नीचे की तरफ या ज़मीन की तरफ ये आनी शुरू हो जाती है। और धरातल की तरफ कहाँ पहुँचती है ये? उपोष्ण उच्च वायुदाब क्षेत्र बनता है वहाँ पर। जब ज़मीन नीचे आ, ओ सॉरी ज़मीन कह रहा हूँ, जहाँ वायु नीचे उतरती है वहाँ हाई प्रेशर होता है, जहाँ से वायु ऊपर जा रही है वहाँ लो प्रेशर होता है। तो ये ज़मीन पर 30 से 35 डिग्री गोलार्ध पर नीचे उतरती है तो वहाँ हाई प्रेशर बन जाता है। अब पृथ्वी पर सतह पर पहुँची है वायु, विषुवत वृत्त की ओर बहने लगती है। देखो ये यहाँ पर ही जब पहुँची थी, इधर पहुँची थी ना, तो ये फिर से इधर को बहने लगी, कुछ वायु कुछ ऊपर जा रही है, ठीक है। जो इधर बह इधर को बह रही है इसको हम क्या नाम दे रहे हैं? ये रहा व्यापारिक पवने। जो उत्तर गोलार्ध में है उसे उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवने कह देते हैं, तो दक्षिण में उसे दक्षिण पूर्वी, क्योंकि इनकी डायरेक्शन थोड़ी ऐसे रहती है तिरछी, ठीक है, पूर्व की तरफ। अब ये देखो, तो यहाँ पर कहता है तो वायु विषुवत वृत्त की ओर बहने लगती है और I T C Z पर आकर फिर से मिलती है। I T C Z वही पाँच डिग्री उत्तर और पाँच डिग्री दक्षिण। तो इन्हें हम क्या कहते हैं? इन्हें हम व्यापारिक पवने कहते हैं। दोनों साइड से जो आ रही हैं, जो ऊपर आ रही हैं उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवने कह देते हैं, क्योंकि पूर्व की दिशा में थोड़ी सी तिरछी आती हैं।
और जो दक्षिण से आ रहे हो दक्षिण पवने कहते हैं, है ना। कहता पृथ्वी की सतह पर ऊपर की दिशा में होने वाले परिसंचरण और फिर इसके विपरीत दिशा में होने वाले परिसंचरण को कोष्ठ कहते हैं, जो मैंने बताया। देखो जब पृथ्वी की दिशा में हो रहा था ये ये परिसंचरण, और ये पृथ्वी से उल्टी दिशा में हो रहा था, इधर गया इधर गया, तो ये जो सेल बन गया है, ये ये जो सेल बन रहा है, इधर ये वाला बन रहा है ऐसे, ये जो सेल बन रहे हैं इन्हीं को कोष्ठ कहा रहा है। और इस कोष्ठ को हेडले नामक वैज्ञानिक ने दिया था। तो ये उष्णकटिबंधीय, ये सारा क्षेत्र क्या है, ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, ये वाला सारा, ये सारा क्षेत्र उष्णकटिबंधीय होता है। तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में ऐसे कोष्ठ को हम हेडले कोष्ठ कहते हैं। इतना आपको क्लियर हो गया होगा। अब मैं थोड़ा सा रब कर देता हूँ ताकि आगे हम बढ़ सकें इसमें। इसको बहुत ध्यान से समझना, अगर वीडियो आपको दो चार बार देखनी पड़े ना, देख लेना आप। चलो जी अब आगे चलें। अब देखो यहाँ तक का काम हमारा ख़त्म हो गया ये वाला। अब जो पवनें हैं कुछ इधर से चल रही थी, है ना। अब ये होता है ध्रुव, इधर भी ध्रुव है, इधर भी ध्रुव है। ध्रुव कैसे हैं दोनों? बिल्कुल बर्फ़ से जमे हुए, ठंडे। यहाँ पर जो हवा है बिल्कुल ठंडी है, ठीक है, बिल्कुल ठंडी हवा है। तो अब मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ। देखो ये हमारा लो प्रेशर वाला था, फिर यहाँ पर हमारा हाई प्रेशर हुआ, फिर आगे साठ डिग्री में फिर से लो प्रेशर आ जाएगा और यहाँ पर फिर से हाई प्रेशर आ जाएगा। अब ये चीज़ ध्यान रखना, लो प्रेशर हाई प्रेशर यानी अल्टरनेट चलता है। यहाँ पे हाई प्रेशर हो गया, यहाँ लो प्रेशर हो जाएगा और यहाँ पे हमारा हाई प्रेशर हो जाएगा। कारण बताता हूँ, क्योंकि जहाँ से पवनें नीचे आती हैं, जहाँ पवनें नीचे आती हैं वहाँ हाई प्रेशर होता है, जहाँ से पवनें ऊपर उठती हैं वहाँ लो प्रेशर होता है। तो इधर से पवनें, अब यहाँ पर भी ठंडा है तो यहाँ यहाँ पवनें ऊपर तो उठ नहीं पाएंगी यहाँ से, तो पवनें यहाँ पर क्या है, या तो उधर की तरफ चलेंगी या इधर की तरफ चलेंगी। तो इधर से भी पवनें आ रही हैं ऐसे, ये पवनें जो आ रही हैं, और इधर से जो पवनें जा रही हैं इनको हम पछुआ पवन कहते हैं। जो ध्रुव से पवनें आ रही हैं उनको ध्रुवीय पवनें कहते हैं। और ये पवनें आकर ये साठ डिग्री वाला जो अक्षांश है, ये ऊपर भी सेम ऐसे ही है, नीचे भी सेम ऐसे ही है, तो एक ही जगह समझ लो। यहाँ आकर ये पवनें मिलती हैं, इनका अवतलन होता है और फिर ओ सॉरी अभिसरण होता है और ऊपर जाके उठ जाती हैं, ठीक है। ओ हाँ सॉरी अवतलन होता है इनका। तो यहाँ पर ये आके मिलती हैं। थोड़ा सा नीचे इसके बारे में पढ़ लेते हैं पहले। देखो ये रही मध्य अक्षांश, इन्हीं को कहा गया कि मध्य अक्षांश वायु परिसंचरण में ध्रुव से प्रवाहित होती, जो मध्य अक्षांश वहाँ ध्रुव से वायु आ रही है, पवनों का अवतलन होता है और उपोष्ण उच्च उच्चदाब कटिबंधीय क्षेत्र से आती गर्म हवा ऊपर उठती है। देखो ये जो हवा है यहाँ से, ये जो हवा आ रही है पछुआ पवने हम जिनको कह रहे हैं, ये जो है ये गर्म है और यहाँ पर ये ठंडी है, इनका अवतलन हुआ तो टेम्परेचर कम हो जाता है इसके साथ मिलके। अब ये क्या होता है, फिर यहाँ से दोबारा ये ऊपर उठती हैं, ये दोबारा ऊपर उठी, कुछ इधर चली जाएंगी और कुछ इधर आ जाएंगी। अभी उधर वाले को छोड़ो, तो ये इधर गई, यहाँ पे आई, यहाँ यहाँ के यहाँ से तो पहले से नीचे जा रही थी, तो यहाँ से ये ऊपर आई, फिर इधर आई और फिर यहाँ से दोबारा नीचे गई, फिर ये इधर गई, तो एक चक्र यहाँ पर ये फिर ये बन गया। देखो, और ऐसे ही क्या हो रहा है, यहाँ से ऊपर उठी, इधर को गई, इधर पहले से नीचे आ रही थी, फिर एक चक्र यहाँ पर ये बन गया, ठीक है। तो ये जो कोष्ठ है फिर से दोबारा एक कोष्ठ बन गए। अब इन कोष्ठों को क्या कहा जा रहा है, ऊपर उठती है और धरातल पर यह पवनें पछुआ पवनों के नाम से जानी जाती हैं और यह कोष्ठ फेरल कोष्ठ के नाम से जाना जाता है। ये जो कोष्ठ बना है हमारा, इसको हम कह रहे हैं फेरल कोष्ठ, ठीक है। चलो इतना हो गया। अब यहाँ पर देखो, जो पवनें इस डायरेक्शन में गई थी ये फिर ध्रुवों तक जाती हैं, ध्रुवों के बाद फिर ये नीचे आती हैं और फिर इधर को आ रही हैं, तो एक कोष्ठ हमारा यहाँ बन गया। ऐसे ही हमारे पास ये कोष्ठ बन जाएगा, ठीक है। तो दो, दो कोष्ठ ये बन गए और यहाँ से जो पवनें आ रही थी इनको ध्रुवीय पवनें कहा जा रहा था, वो सॉरी ध्रुवीय पूर्वी पवनें और ये पछुआ पवनें। अब यही चीज़ हमारे यहाँ चल रही है। ध्रुवीय अक्षांश, आगे कहता ध्रुवीय अक्षांश पर ठंडी वायु सघन वायु का ध्रुवों पर अवतलन होता है और मध्य अक्षांशों की ओर ध्रुवीय पवनों के रूप में ये प्रवाहित होनी शुरू हो जाती हैं, ठीक है। तो ध्रुवीय पवनें किधर की तरफ होती हैं, मध्य अक्षांशों यानी साठ डिग्री की तरफ, और, और यहाँ पर जो कोष्ठ बनता है इसे हम ध्रुवीय कोष्ठ कहते हैं। तो तीन तरह के कोष्ठ बने, हेडले कोष्ठ, फेरल कोष्ठ और ध्रुवीय कोष्ठ। यह तीन कोष्ठ वायुमंडल के सामान्य परिसंचरण का निर्धारण करते हैं। यही जो तीन कोष्ठ बन रहे हैं यही वायुमंडल में जो हवा बहती है उनका निर्धारण करते हैं कि वायु कैसे बहनी चाहिए। तो वायुमंडल का सामान्य परिसंचरण महासागरों को भी प्रभावित करता है। अब ये जो वायु चल रही है, पृथ्वी के ऊपर खाली ज़मीन थोड़ी है, पृथ्वी के ऊपर तो महासागर भी हैं, तो ये महासागरों को भी प्रभावित करता है। या आगे आने वाले चैप्टर में ज़्यादा क्लियर होगा। वायुमंडल में बड़े पैमाने पर चलने वाली पवनें धीमी तथा अधिक गति की महासागरीय धाराओं को प्रभावित करती हैं। तो ये जो पवनें चल रही हैं, जो हमारी तीन प्रकार की पवनें थी, व्यापारिक, पछुआ और ध्रुवीय, ये सब समुद्र को या महासागर को प्रभावित करते हैं। उनकी महासागर में जो धाराएं होती हैं, अब महासागरीय धाराएं क्या होती हैं हम आगे चैप्टर में पढ़ेंगे, अभी खाली आप समझ लो। यानी महासागर में जो पानी बहता है, महासागर में समुद्र में भी पानी बहता है ऊपर से नीचे की ओर, कुछ तल ऊपर होते हैं कुछ नीचे होते हैं, वो हम डिटेल में बाद में पढ़ेंगे। तो उसकी जो गति है उसको ये थोड़ा सा प्रभावित करता है। और महासागर क्या करते हैं, जो वायु महासागर के संपर्क में आती है उसे ऊर्जा और जलवाष्प ये प्रदान करते हैं। यानी जो वायु उसके ऊपर चलती है वो नमी लेकर चलती है, क्योंकि वो थोड़ा सा पानी अपने अंदर ग्रहण कर लेती है। तो ये था हमारा वायुमंडल का परिसंचरण। अब थोड़ा सा पवनों के प्रकार, हालांकि पढ़ लिए हैं हमने, थोड़ा सा यहाँ एक टॉपिक ऐसे ही है। पवनें तीन प्रकार की होती हैं, एक तो भूमंडलीय पवनें यानी प्लेटरनी विंड्स, सामयिक पवनें सीजनल विंड्स और स्थानीय पवनें लोकल विंड्स। देखो भूमंडलीय पवनें यही हैं जो पृथ्वी के ऊपर चल रही हैं, व्यापारिक, पछुआ और कौन सी, ध्रुवीय, ये हमने ऊपर पढ़ ली है। कहता पृथ्वी के विस्तृत क्षेत्र पर एक ही दिशा में वर्ष भर चलने वाली पवनों को भूमंडलीय पवनें कहते हैं। तो ऊपर जो पवनें हमने पढ़ी हैं इनकी डायरेक्शन सबकी फिक्स है। अब व्यापारिक पवनें जो हैं वो भूमध्य रेखा की ओर चलती हैं, वे कभी उल्टी नहीं चल सकती। पछुआ पवनें मध्य अक्षांशों की तरफ चलती हैं और ध्रुवीय पवनें भी मध्य अक्षांशों की तरफ चलती हैं। तो इनकी डायरेक्शन फिक्स होती है, पूरे साल भर ये ऐसे ही चलती हैं। और ये पवनें उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ चल रही हैं। देखो मैंने ऊपर जो वायुदाब की पेटी बना के दिखाई थी, ठीक है ना। आओ एक बार दोबारा मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, इस वाले चित्र में दिखा देता हूँ। ये एक ही बात है। ये था हमारा बीच में लो प्रेशर, फिर ये हाई प्रेशर, फिर ये लो प्रेशर और फिर ये हाई प्रेशर। देखो यहाँ पर हाई प्रेशर से आ रही है, ठीक है, और इधर भी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जा रही हैं, फिर इधर भी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जा रही हैं। तो ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ ही हमेशा चलती हैं, यही वो कह रहा है। नेक्स्ट है, अब इनके तीन प्रकार होते हैं। तीन प्रकार में एक तो सनमार्गी व्यापारिक, सनमार्गी कह लो या व्यापारिक पवने, पछुआ पवने, ध्रुवीय पवने, ये ऊपर हमने पढ़ ली, ठीक है। इसमें आपको मैं ऊपर समझा चुका हूँ सारा क्या है। ये ज़्यादा ज़्यादा मैं अब थोड़ा सा इनको रोक रहा हूँ, आप अगर यहाँ पर भी एक बार रीडिंग लेना चाहते हो तो इसकी आप रीडिंग ले सकते हो इसको रोक कर, ठीक है। जो ऊपर मैंने बताया वही थोड़ा सा और यहाँ पर डिटेल में बता दिया इन्होंने। ये हमारे पास था और ये पछुआ पवने हैं, इनकी भी आप वीडियो रोक कर रीडिंग ले सकते हो। जो ऊपर बताया वही सब कुछ लिखा हुआ है इसमें। ये ध्रुवीय पवने। अब इसके बाद आती हैं सामयिक पवने, सीजनल विंड्स हम इनको कहते हैं। सीजनल विंड जो सीजन के अनुसार चलती हैं, ऋतुओं के अनुसार चलती हैं। ये वो पवनें जो ऋतु या मौसम के अनुसार अपनी दिशा परिवर्तित कर लेती हैं, इन्हें सामयिक पवनें कहते हैं। और मानसूनी पवनें इनका सबसे अच्छा उदाहरण होती हैं, ठीक है। स्थानीय पवनें, ये पवनें भूतल के गर्म यानी पृथ्वी के गर्म व ठंडा होने की भिन्नता से जो टेम्परेचर होता है उससे चलती हैं। ये स्थानीय रूप से सीमित क्षेत्र को प्रभावित करती हैं, यानी पूरी पृथ्वी पर नहीं चलती। स्थल समीर व समुद्र समीर, लू, फोन, चिनूक, मिस्ट्रल आदि ऐसी ही पवनें हैं, ठीक है। आइए आगे पढ़ते हैं मानसूनी पवनें क्या होती हैं। मानसूनी शब्द अरबी भाषा में मौसम शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है ऋतु। अतः मानसूनी पवनें वे पवनें हैं जिनकी दिशा मौसम के अनुसार बिल्कुल उलट हो जाती है, ठीक है। यानी जब मौसम बदलता है तो हर मौसम में इनकी जो डायरेक्शन होती है वो अलग हो जाती है। ये पवनें ग्रीष्म ऋतु में छः माह में देखो समुद्र से स्थल की ओर चलती हैं तथा शीत ऋतु में छः माह में स्थल से समुद्र की ओर चलती हैं।
अब स्थल से समुद्र और समुद्र से स्थल, तो ये हो गई हमारी स्थल समीर। स्थल समीर यानी कि जो स्थल से समुद्र की ओर चलती हैं। अब देखो ये पवनें रात के समय में समुद्र की ओर चलती हैं। अब कारण मैं बताता हूँ क्यों। रात के जो हमारी पृथ्वी है और जो जल है, ये पृथ्वी का मतलब जो ज़मीनी भाग है, स्थल भाग है, और जो जलीय भाग है, पानी देर से गर्म होता है सूर्य के तापमान से और देर से ही ठंडा होता है। ज़मीन यानी जो स्थल भाग है वो जल्दी गर्म होता है और जल्दी ही ठंडा हो जाता है। तो रात का जब समय आता है तो हमारा जो स्थल भाग है वो जल्दी ठंडा हो जाता है बजाय कि महासागरों के, तो ये ठंडा हो जाता है। अब ये कह रहा है क्योंकि रात के समय शीघ्र ठंडा होता है तथा समुद्र देर से ठंडा होता है, जिसके कारण समुद्र पर निम्न वायुदाब बन जाता है, क्योंकि वो गर्म है का क्षेत्र विकसित होता है, इसलिए ये पवनें स्थल से समुद्र की ओर चलती हैं, क्योंकि ठंडी जगह पर हाई प्रेशर होता है और गर्म जगह पर लो प्रेशर होता है। और ये पवनें शुष्क होती हैं क्योंकि ज़मीन से चल रही हैं, स्थल भाग से चल रही हैं, तो इनके साथ कुछ है तो है नहीं। अब ये चित्र में भी मैं आपको बता देता हूँ। पहले स्थल समीर है, ये वाली नीचे है स्थलीय समीर, ये रही। देखो ये हमारा ज़मीनी भाग है, तो यहाँ से ये इधर को जा रही हैं, फिर ऊपर उठ जाती हैं, फिर इधर आ गई, ये बस ऐसी चक्कर काटती रहती हैं, तो इससे स्थलीय समीर कहते हैं। समुद्र समीर उल्टी है, ये दिन के समय होता है। देखो इससे पता चल रहा होगा ये चांद है और ये हमारा सन है, दिस इज सन, ठीक है। अब दिन में क्या हो रहा है, दिन में पानी हमारा ज़्यादा ठंडा होता है क्योंकि ज़मीन ज़्यादा गर्म हो जाती है, जल्दी गर्म हो जाती है, पानी धीरे धीरे गर्म होता है, तो इसका टेम्परेचर हमारा कम है। अब यहाँ से यहाँ पर हाई प्रेशर बनता है और उधर लो प्रेशर बनता। अब इधर को ये हवा बहनी शुरू होती है, फिर ऊपर उठी और फिर दोबारा इधर को आ गई, ठीक है। तो ये कार्यक्रम चलता ही रहा। ऊपर को क्यों उठे, जैसे गर्म होगा तो ऊपर उठेगी, हल्की हवा हमेशा ऊपर उठती है, ऊपर उठकर फिर टेम्परेचर कम होता है, फिर इधर को आ जाती है, तो ये सारा कार्यक्रम चलता रहता है। ये रहा समुद्र समीर। ये पवन दिन के समय में समुद्र से, जो समुद्री समीर है वो समुद्र से चलती है, जो स्थलीय समीर है वो स्थल से चलती है। याद रखने का तरीका है, क्योंकि दिन के समय जब सूरज चमकता है तो समुद्र की अपेक्षा स्थल शीघ्र गर्म हो जाता है, पानी धीरे धीरे गर्म होता है, जिससे स्थल पर निम्न वायुदाब बन का क्षेत्र विकसित होता है, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ पवनें बहनी शुरू हो जाती हैं, मैंने आपको बताया हुआ है। ऐसे ही हो गया हमारा घाटी समीर। घाटी क्या होती हैं? देखो जो पहाड़ होते हैं, ये ये हमारी जो माउंटेन्स होते हैं, ये हमारी घाटियाँ होती हैं, ये बीच में जो होती हैं, ठीक है, इनको कहते हैं हम घाटियाँ। दिन के समय जब मौसम शांत और स्वच्छ या वनस्पति विहीन और सूर्याभिमुख ढाल तेजी से गर्म होते हैं, जब दिन के समय शांत और स्वच्छ मौसम होता है तो जो सूर्य के अनुसार, जैसे यहाँ से सूर्य है और ये यहाँ पर किरणें पड़ रही हैं, तो ये इसके भिमुख यानी इससे जो उल्टे ढाल होते हैं, सॉरी इधर ये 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 जो ढाल है हमारे पास, ये इधर वाला जो है ये जल्दी हमारे गर्म हो जाते हैं।
और इनके संपर्क में आने वाली वायु भी गर्म हो जाती है। जो इसके संपर्क में यहाँ पर वायु आई है वो भी गर्म हो जाती है और गर्म होकर ये फिर ऊपर उठती है। तो इसका स्थान लेने के लिए घाटी से वायु ऊपर की ओर, देखो यहाँ वाली वायु हमारी, ये जो वायु है ये ऊपर चलेगी, तो ये जो घाटी है नीचे, यहाँ से वायु ऊपर की तरफ उठती है इनका स्थान लेने के लिए चल पड़ती है। दिन में दो बजे इनकी गति बहुत तेज होती है। कभी कभी इन पवनों के कारण बादल बन जाते हैं और पर्वतीय ढालों में बारिश भी होती है। चलो चित्र में दिखाते हैं। ये रहा, ये रही वैली माउंटेन, ये पर्वतीय ढाल है, ये गर्म हो गई, यहाँ से गर्म हवा ऊपर चली गई और ये जो है यहाँ से ये नीचे आई, ऊपर जाके ये ठंडी हो गई, ठंडी होकर फिर ये नीचे आ गई, फिर ये ऐसे ऐसे चक्र चलता रहता है। जो हमारी माउंटेन है इसमें ये रात के समय में अधिकतर काम करती हैं। यहाँ पर क्या होता है, रात के समय ये ठंडे हो जाते हैं तो यहाँ से हवा नीचे की तरफ आती है और फिर ये ऊपर की तरफ चली जाती है, तो इस तरह से ये चलता रहता है। आइए आगे पढ़ते हैं इसके बारे में। क्या बोलता है, रात के समय पर्वतीय ढालों की वायु पार्थिव विकिरण के कारण, पार्थिव विकिरण क्या होता है, जो पृथ्वी ऊर्जा छोड़ती है, जो ऊष्मा छोड़ती है, जब पृथ्वी ऊष्मा छोड़ती है, पृथ्वी गर्म हो जाती है दिन में, फिर दिन में जब वो गर्म हो जाती है रात को वो ऊष्मा छोड़ने लगती है, अपनी गर्मी को छोड़ने लगती है, पार्थिव विकिरण उसको कहते हैं, के कारण ठंडी और भारी होकर घाटी में नीचे उतरने लगती है। ये आ रही, ये नीचे उतरने लगी घाटी में, यहाँ पर आई, ठीक है। इससे घाटी का तापमान सूर्योदय के कुछ पहले तक काफ़ी कम हो जाता है, ठीक है। जो घाटी का जो तापमान है सूर्य उदय होने से पहले कम हो जाता है, जिससे तापमान का व्युत्क्रमण होता है। व्युत्क्रमण हम पहले पढ़ चुके हैं तापमान का, पिछले चैप्टर में तापमान का व्युत्क्रमण क्या होता है। तो सूर्योदय से पहले इनकी गति बहुत तेज होती है और ये समीर शुष्क होती हैं, ये शुष्क समीर होती है, यानी इनमें आर्द्रता नहीं होती। आर्द्रता तो सिर्फ उसमें होती है जो किसी पानी वाली जगह के ऊपर, जो नदियाँ, नदियों के ऊपर, समुद्र के ऊपर जो हवा चलती है, वही हमारी आर्द्र हवाएं होती हैं और कुछ नहीं होती हैं, ठीक है। तो आज हमने ये टॉपिक कवर करा है। अब नेक्स्ट जो वीडियो इसका आएगा उसमें हम इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इससे आप लाभ उठाइए अपनी पढ़ाई का, अपने सगे संबंधी और यार दोस्तों को भी अगर लाभ उठवाना चाहते हैं तो उनको इसको शेयर कीजिए। धन्यवाद।